Botany lecture के सभी वीडियोज को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें।
तो आइए इस वीडियो में डिस्कस करेंगे MSc 3rd semester वालों का हर एक पेपर से very very most important type का क्वेश्चन सिलेबस के साथ यहाँ पे मैं बताऊंगा, यानी कि आपको कौन-कौन सा यहाँ पर तैयार कर लेना है क्वेश्चन, आखिरी टाइम पे आपको क्या क्या पढ़ के जाना है। अगर आपने पूरे साल भर पढ़ाई नहीं की है तो लास्ट टाइम में आपको कौन सा क्वेश्चन है जो पढ़ के जाना है और आपके एग्जाम में फंस सकता है, वो यहाँ पे मैं बताऊंगा, हर एक पेपर का बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले पहले पेपर की बात करते हैं तो पहले पेपर में यहाँ पर फोटोसिंथेसिस का पहला यूनिट है, जिसमें से, अ, plant_physiology बायोकेमिस्ट्री आपके पेपर का नाम है। पहले यूनिट है यहाँ पर फोटोसिंथेसिस। इसमें आपको क्या पढ़ना है, electron transport system, electron transport system in chloroplast, chloroplast में जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलती है वो आपको तैयार कर लेना है, जेड स्कीम भी बोलते हैं इसको। उसके बाद आपको सी थ्री, सी फोर और कैम, ये तीनों पढ़ लेना है, सी थ्री, सी फोर और कैम तीनों पढ़ लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं रिस्पायरेशन से। रिस्पायरेशन में आपको फोटो रिस्पायरेशन पढ़ लेना है, ठीक है। ग्लाइकोलिसिस पढ़ लेना है, सिट्रिक एसिड साइकिल यानी क्रेब्स साइकिल पढ़ लेना है, ठीक है। और फिर यहाँ पर mitochondrial electron transport ATP synthesis ये पढ़ लेना है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, तीन क्वेश्चन, यहाँ से चार क्वेश्चन आपको फोटोसिंथेसिस पढ़ना है और उसके बाद रिस्पायरेशन से आपको वन, टू, थ्री और फोर, फोर क्वेश्चंस आपको रिस्पायरेशन से पढ़ लेना है, इंपॉर्टेंट है ये। फिर है नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, तो नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में आपको क्या पढ़ लेना है ये मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पर, ये ध्यान दीजिएगा। नाइट्रोजन साइकिल, सिर्फ आप नाइट्रोजन साइकिल पढ़ लीजिए। लास्ट टाइम आपको क्या करना है वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस बात को बिल्कुल भी आप मत भूलिए कि कितना पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है। यहाँ पर मैं आपको ऑलरेडी बता दे रहा हूँ। यूनिट थ्री में, पेपर फर्स्ट के यूनिट थ्री में आपको क्या पढ़ना है, प्लांट हार्मोन्स में आपको, आ, इसकी एक्शन, हार्मोन्स का जो है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट आता है, मोस्टली कौन-कौन से हार्मोन्स का आता है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, आपको ऑक्सिन और जिब्रेलिन का पढ़ लेना है। तो बहरहाल यहाँ पर डिटेल्स नहीं दिया है, पर आपको उसको ध्यान से देख लेना है, ठीक है। फिर है यहाँ पर, अ, क्रिप्टोक्रोम्स और फाइटोक्रोम्स, डिफरेंसेस इसमें देख लीजिएगा। अगला है stomatal movement, photoperiodism, photoperiodism very very most important, ठीक है। उसके बाद है सीड जर्मिनेशन, ये क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, सीड जर्मिनेशन, डॉर्मेंसी, डॉर्मेंसी आता है। उसके बाद है नेक्स्ट वर्नलाइजेशन, आपका very very most important question है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट।
इसके बाद यूनिट थर्ड में पहुंचते हैं, तो इसमें क्या है, solute transport and photo, photo assimilate translocation, जिसमें आपको क्या पढ़ना है, आयन एंड सोल्यूट का मोस्टली माइक्रो मॉलिक्यूल्स का ट्रांसलोकेशन कैसे होता है, या माइक्रो एंड माइक्रो एलिमेंट्स का डिफरेंसेस आपको पढ़ लेना है, जो कि यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, आपको उसको तैयार कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा सेंसरी फोटो बायोलॉजी में, इसमें आते हैं, इसमें फाइटोक्रोम एंड क्रिप्टोक्रोम आपको ऑलरेडी हमने ऊपर बता ही दिया है, आपको वहीं पर पढ़ लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है नेक्स्ट फोटोमार्फोजेनिक रिसेप्टर, ये कैसे एक्शन करता है, इसकी मैकेनिज्म आप देख लीजिएगा। इसके signalling and gene expression, signalling कैसी होती है और जीन एक्सप्रेशन क्या है, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। ये आपका पहले पेपर से हो जाएगा। उसके बाद क्या बच रहा है आइए देखते हैं। Unit number four, unit number four में चलते हैं। बायो एनर्जेटिक्स में लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ये देख लीजिएगा। इंट्रोपी इंथैल्पी वेरी शॉर्ट टाइप में आ सकता है, ठीक है, इंट्रोपी इंथैल्पी। उसके बाद हाई एनर्जी मॉलिक्यूल एटीपी होता है, इस पर डिटेल आ जाएगा। अमीनो एसिड उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रोटीन इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ प्रोटीन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर एमएससी बेसिस पे। और उसके बाद है प्रोटीन जैसे प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी, इनका स्ट्रक्चर देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। सेकेंडरी स्ट्रक्चर बहुत बहुत बार पूछा गया है, इसके पहले जो एग्जाम हुआ था, हुआ करता था अर्ली, उसमें ये पूछा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा एंजाइम, एंजाइम का क्लासिफिकेशन और mechanism of action and regulation of enzyme, iso enzyme, ये देख लीजिएगा, एंजाइम का मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है। उसके बाद पाँचवें यूनिट में आते हैं जिसमें कार्बोहाइड्रेट दिया गया है। Carbohydrate structure and physico chemical properties of carbohydrate, इसकी प्रॉपर्टी आती है और सिग्निफिकेंस आता है, यही एक क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। उसके बाद दिया है लिपिड्स, तो लिपिड्स का क्लासिफिकेशन भी देख लीजिएगा, इसका भी क्लासिफिकेशन आता है। फिर विटामिन्स एंड कोएंजाइम, विटामिन्स में विटामिन्स मोस्टली वसा में घुलनशील जो विटामिन्स है उसको देख लीजिएगा, यहाँ पे मेंशन नहीं किया है लेकिन विटामिन और एंजाइम में डिफरेंसेस आता है, तो ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, differentiate between vitamin and, uh, enzymes. Okay, ये पहला पेपर इस तरीके से कंप्लीट हुआ। सेकंड पेपर में चलते हैं। सेकंड पेपर आपका क्या है आइए देखते हैं। साइटोजेनेटिक्स एंड बायोस्टैटिस्टिक्स, इसका model paper वगैरह सब कुछ अपलोड कर दिया गया है, यानी कि सभी पेपर्स के लगभग model paper हमने अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तुरंत फटाफट जाइए और देख लीजिए।
यहाँ पर दिया है basic concept and organisation, chromosome structure, special type of chromosome. तो इसमें आपको क्या पढ़ना है ध्यान दीजिएगा, polytene chromosome, lampbrush chromosome, B chromosome, ये देख लीजिएगा। उसके बाद है स्यूडो एलील्स एंड एलील्स में डिफरेंसेस, सेल डिवीजन, माइटोटिक और मियोसिस सेल डिवीजन दोनों देख लीजिएगा। उसके बाद है इनहेरिटेंस जेनेटिक्स, इनहेरिटेंस जेनेटिक्स में मेंडेलियन जेनेटिक्स आपको पढ़ लेना है, dihybrid cross, monohybrid cross, mostly dihybrid cross यहाँ पर आता है, ठीक है। उसके बाद codominance, incomplete dominance, gene interaction, very very most important, pleiotropy बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये आता है। उसके बाद नेक्स्ट हो जाएगा लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर, ये question very very most important है, लिंकेज एंड क्रॉसिंग ओवर। फिर है sex determination, determination in plant and sex linkage, sex limited, sex influence, इनमें से सेक्स डिटर्मिनेशन इन प्लांट्स पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ड्रोसोफिला में आता है, जो कि इसमें नहीं दिया गया है, सिलेबस में नहीं मेंशन किया है, बट आ सकता है, क्योंकि सेक्स डिटर्मिनेशन अगर दिया है तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जो एग्जामिनर जाते हैं पेपर बनाने, बना के देते हैं, उनके दिमाग को कोई नहीं जान सकता, वो क्या बना के दे देंगे, क्या दे देंगे, उनको भी सिलेबस याद नहीं रहता है, इसलिए कुछ भी क्वेश्चन मेंशन कर सकते हैं। तो आप लोग अपनी तरफ से सतर्क रहिए, सजग रहिए, ठीक है। Gene mapping method very very most important, जिसमें से लिंकेज मैप्स, टेट्राड एनालिसिस, ये इंपॉर्टेंट है दोनों क्वेश्चन। उसके बाद है extra chromosomal, very very most important, very very most important, extra chromosomal inheritance बहुत इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन आपको यहाँ से कंफर्म है आना, जिसमें से माइटोकॉन्ड्रियल और क्लोरोप्लास्ट का दो दिया गया है, माइटोकॉन्ड्रियल पूछा जाता है, आप इसको तैयार कर लीजिए। अगला हो जाएगा यूनिट थ्री। यूनिट थ्री में quantitative genetics, polygenic inheritance, heritability and its measurement, Q T L mapping, Q T L mapping पर short नोट आ सकता है, इसको देख लीजिएगा। उसके बाद population genetics, population genetics, population gene pool, gene frequency, Hardy Weinberg law, इसमें से हमको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं दिख रहा है, आपको मैं बता दे रहा हूँ आपको क्या तैयार कर लेना है। इसमें आपको केवल जीन पूल पर short नोट तैयार कर लेना है और जीन फ्रिक्वेंसी पर short नोट तैयार कर लेना है। ओके, नेक्स्ट हो जाएगा यूनिट फोर में mutation, very very most important unit, all unit, ये यूनिट सबसे ऑल चैप्टर इसमें जितने हैं सब इंपॉर्टेंट है। म्यूटेशन क्या है, types, causes, detection, mutant type, lethal, conditional biochemical of function, gain of function, germinal, इसमें आपको यहाँ तक तो पूरा आपको तैयार करना है। फिर आप physical chemical mutagens, insertion mutagens, DNA damage and DNA repair, DNA damage and DNA repair, इसको तैयार कर लीजिए। स्ट्रक्चरल न्यूमेरिकल Alteration of chromosome, deletion, duplication, very very ये पूरा इंपॉर्टेंट है, सब इंपॉर्टेंट है, ये नीचे वाला पूरा इंपॉर्टेंट है, आपको तैयार करना है। स्टेट्स में आ जाइए, स्टेट्स में, स्टेट्स का वैसे मैं एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा पूरा आपके एग्जाम से पहले, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहली बार जुड़ रहे हैं तो, क्योंकि बार-बार आपको तकलीफ और दिक्कत ना हो, एक बार आप सब्सक्राइब करेंगे आपको सारे वीडियोज मिलते रहेंगे। बायोस्टैट्स का एक वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूँगा, short नोट जो होगा उससे रिलेटेड वहीं से उठा करके हम एक छोटा सा वीडियो बनाएंगे, जिसमें mean, median, mode, standard deviation, standard error वगैरह सब कुछ आपको एक ही वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा और teligram group को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि जो भी वीडियोज है उस सब का नोटिफिकेशन आपको अगर नहीं मिलता है यूट्यूब के जरिए तो आपको teligram group में मिल जाएगा, आप आसानी से वहाँ से देख सकते हैं, तो आप ही के लिए फ़ायदेमंद है। बायोस्टैट्स में आपको बायोमेट्रिक का कॉन्सेप्ट बताना है और उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है आपको मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, जिसमें मीन मीडियन मोड से एक क्वेश्चन आना कंफर्म है, लॉन्ग में भी शॉर्ट में भी। तो आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा, आसानी से तैयार हो जाएगा, तो बेहतर होगा कि आप इसको तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसका वीडियो जो आएगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, आसानी तरीके से मैं बताऊंगा। और एक क्वेश्चन आपको स्टैंडर्ड डेविएशन से मिल जाएगा देखने को, ये स्टैंडर्ड डेविएशन से, ओके। तो आप बिल्कुल गलती मत करिएगा, उम्मीद है कि आप सब ऐसे ही एक्टिव रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये दो पेपर हो गया, सेकंड पेपर हो गया, थर्ड पेपर की बात करते हैं इकोलॉजी एंड फाइटोजियोग्राफी, इस पर हम बात करते हैं। इसकी short नोट भी लगभग तैयार हो चुकी है, इसके इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो भी हमने model paper बना करके अपलोड कर दिए हैं, जिनमें आपको इन्वायरमेंट की कॉन्सेप्ट यानी तैयार करना है, एम और स्कोप यहाँ पर दिया नहीं है, बट आपको एनवायरनमेंट का टर्मिनोलॉजी जो दे दिया है यानी कि वो तैयार कर लेना है। उसके बाद population, very very most important, population तैयार कर लीजिए। फिर है पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स, ये पॉपुलेशन अगर आप तैयार करेंगे तो ये भी आपका लगभग तैयार हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर दिया यहाँ पर R and K selection, concept of carrying, concept of carrying capacity, wild life sanctuaries, botanical garden, नीचे का यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको तैयार करना है। एक ये आर और K selection, concept of carrying capacity, wild life sanctuaries और बॉटनिकल गार्डन, ये आपको तैयार करना है हंड्रेड परसेंट। तो इसमें से कुल मिला के आपको कौन सा तैयार करना है, इकोलॉजी का इंट्रोडक्शन जो टर्मिनोलॉजी दिया गया है, दूसरा पॉपुलेशन जिसमें पॉपुलेशन डायनेमिक्स और पॉपुलेशन करेक्टर, और तीसरा हो जाएगा आर और के सिलेक्शन, चौथा हो जाएगा concept of carrying capacity, wild life sanctuaries और बॉटनिकल गार्डन, ये आपको तैयार करना है। फिर एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा बायोटिक कम्युनिटी से, concept of community, analysis of communities, तो इस कम्युनिटी से आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा। उसके बाद है इकोसिस्टम, इकोसिस्टम से आपको एक या दो क्वेश्चन मिल जाएगा। एक हो जाएगा बायोलॉजिकल साइकिल से, और दूसरा हो जाएगा एनर्जी फ्लो से, तीसरा हो जाएगा पॉन्ड इकोसिस्टम। तो दो तीन क्वेश्चन में से एक पॉन्ड इकोसिस्टम तैयार कर लीजिए, और एक आपको एनर्जी फ्लो वाला जो पिरामिड होता है वो तैयार करना है, और तीसरा हो जाएगा बायोलॉजिकल साइकिल से कोई एक साइकिल तैयार कर लीजिए, जैसे कार्बन साइकिल, सल्फर साइकिल आपको तैयार करना है। नाइट्रोजन साइकिल ऑलरेडी एक पहले यूनिट में plant_physiology में आप तैयार कर ही लेंगे, तो वो लगभग आपका यहीं फंस जाएगा। नाइट्रोजन साइकिल का वीडियो भी आपको playlist में मिल जाएगा। Algae की playlist हमने बनाई थी, बैक्टीरिया की playlist हमने बनाई थी, उसमें आपको मिल जाएगा। आगे बात करते हैं population and climate change. Population and climate change में kind, source and effect of pollution, sorry pollution, यहाँ पर पोल्यूशन हो जाएगा, pollution and climate change. Pollution की वजह से क्लाइमेट में क्या चेंजिंग आती है, उसका इफेक्ट, सोर्स, ये सब पढ़ना है, जिसमें C O two, C H, N O, C F C, इन सब का ग्रीन हाउस इफेक्ट तैयार कर लीजिए, ग्लोबल वार्मिंग तैयार कर लीजिए, और air pollution, air pollution, water pollution और सॉइल पोल्यूशन, ये तीन तैयार कर लीजिए। और रेडियो एक्टिव भी देख लीजिएगा, क्योंकि रेडियो एक्टिव मॉडर्न इसमें चल रहा है तो उस पर ज़्यादा आता है। सॉइल से, सॉइल साइंस से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मतलब कुल मिला के ये इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ। लास्ट टाइम में आपको क्या पढ़ना है, सॉइल पढ़ लीजिए, टाइप्स ऑफ सॉइल पढ़ लीजिए, सॉइल प्रोफाइल पढ़ लीजिए, और सॉइल फॉर्मेशन कैसे होता है ये पढ़ लीजिए कंप्लीट। सॉइल का कंजर्वेशन और इरोजन भी कभी-कभी आ जाता है, तो आपको ये भी देख लेना है, सरसरी निगाह से देख लेना है। सॉइल साइंस की पूरा कंप्लीट नोट्स आपको botanylecture में मिल जाएगी, जिन्हें चाहिए होगा वो संपर्क कर सकते हैं। अगला है फाइटोजियोग्राफी से एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। Phytogeography, describe what is phytogeography, describe the detail account of phytogeography in India. इस पर एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, एक ही क्वेश्चन आपको मिल सकता है, दैट्स इट। फिर आगे बढ़ते हैं, इस तरीके से पेपर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आपका कंप्लीट हो जाएगा। फोर्थ पे चलते हैं जो कि आपका माइनर है। माइनर में plant breeding and crop improvement है, और दूसरा है आपका यहाँ पर माइनर में इंस्ट्रूमेंटेशन एंड एनालिटिकल टेक्निक। इस पर आइए देखते हैं, जिसमें आपको डिहाइड्रेशन और स्टेनिंग की प्रोसेस तैयार करना है। उसके बाद माइक्रोस्कोपी में सिंपल कंपाउंड माइक्रोस्कोप दिया है, जिसमें फाइट फेज कंट्रास्ट तैयार करना है और, और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप तैयार करना है। बस इतना ही आपको ध्यान देना है। कैमरा लुसिडा वगैरह छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है सेंट्रीफ्यूगेशन, रोटार्ट तैयार करना है, रोटार्ट और सेंट्रीफ्यूगेशन। अभी model paper हमने अपलोड किया है, उस model paper में ये क्वेश्चन हमने रख दिया है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ये अलग से आएगा इसका, तो ये आपको दो तैयार कर लेना है, ठीक है। स्पेक्ट्रोस्कोपी और इलेक्ट्रोफोरेसिस भी तैयार कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद चौथी यूनिट से है E S R radiography, radiogra radio activity, G M counting, G M counting important है, ये आ सकता है। ऑटो रेडियोग्राफी आ सकता है, chromatography uh chromatography very very most important है, आप इसको तैयार करिए कैसे भी करके। फिर है नेक्स्ट यूनिट फाइव में microtomy, DNA chip technology and micro array. जिस पेपर का नोट्स हमने तैयार किया है उन्हीं सब पेपर्स का यहाँ पर आपको मैं इंपॉर्टेंट बता दे रहा हूँ, दैट्स इट, क्योंकि हमको उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है अच्छे तरीके से क्या क्या पूछा जा सकता है। माइक्रोटोमी में आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है, डीएनए चिप टेक्नोलॉजी क्या होती है, ये आप तैयार करिए, मीन्स माइक्रोटोमी भी आपको तैयार करना है। इस तरीके से गाइज आपके सभी पे, पेपर्स के जो very very most important question हैं वो हमने कोशिश किया बताने की। आई होप कि आप सबको समझ में आ गया होगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सएप पर ज्वाइन कर सकते हैं, कहीं भी आप किसी भी तरीके से आप मैसेज कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आपको हम कोशिश करेंगे उसको दूर करने की। बहरहाल व्यस्तता रहती है पर पूरी कोशिश करूंगा कि वो सब मैं आपका दूर कर सकूं, ठीक है। botany lecture में जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा। short नोट के लिए संपर्क करिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगा। व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कांटेक्ट करिए, आपको short नोट वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।